Yuvraj Singh के फादर yograj Singh अपने काम से ज़्यादा दूसरों को गालियां देने के मामले में सुर्खियों में रहते हैं। उन्होंने इस बार महेंद्र सिंह Dhoni और kapil dev को गालियां देते हुए, शराब देते हुए दोनों को लपेटा। kapil dev का लेकर उन्होंने कहा है कि चूंकि मैं अच्छा उनका कंपटीटर था, अच्छा उनसे खेलता था, इसलिए उन्होंने मुझे टीम से बाहर निकाल दिया। यहाँ वो 1981 की बात कर रहे थे। आगे वो कहते हैं कि आज देखो kapil dev के पास क्या है, सिर्फ वर्ल्ड कप की एक ट्रॉफी, वहीं मेरे बेटे Yuvraj Singh के पास देखो तेरह ट्रॉफीज है। Yuvraj Singh हम सबके फेवरेट है, इसलिए उनके फादर को हम हेट नहीं कर सकते थे, लेकिन आज अब वो कसर भी वो पूरी कर दी। वैसे इस वक्त उनकी उम्र इतनी है कि लोगों को सही गलत का ज्ञान देनी चाहिए थे, लेकिन वो देते हैं लोगों को गालियां। कहानी आपको बताऊं तो टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर Yuvraj Singh के फादर yograj Singh एक बार फिर से बहुत ही गंदी बात Dhoni का लेकर कहे, जैसे कि उन्होंने कहा कि Dhoni को आईने में अपनी शक्ल देखनी चाहिए थी क्योंकि उसने मेरे बेटे का जो हाल किया है। अब पता नहीं वो किस हाल की बात करें, क्योंकि अब तक Yuvraj Singh का ऐसा वैसा तो कुछ हाल हुआ नहीं, क्योंकि किसी भी क्रिकेटर का टीम इंडिया में उतार चढ़ाव तो लगा रहा, लेकिन इसके लिए पूरी तरह से Dhoni को जिम्मेदारी देना, उन्हें गालियां देना, उन्हें शराब देना कहाँ तक सही है। उन्होंने कहा है कि Dhoni को तो मैं पूरी जिंदगी में, अपनी पूरी जिंदगी में कभी माफ नहीं करूंगा। वहीं kapil dev का लेकर इन्होंने कहा है कि उससे पहले इनकी रिकॉर्ड देख लेते हैं, एक टेस्ट मैच और छह वनडे मैच खेलने वाले yograj Singh kapil dev को लेकर ये कमेंट मारते हैं कि मैं उसका अच्छा कंपटीटर था, मैं उससे अच्छा खेलता था, इसी वजह से वो मुझे टीम से बाहर निकाल दिया। तब मैंने उसी दिन उससे कहा था कि मैं तुम्हारा वो हाल करूंगा कि पूरी दुनिया तुम पर थूकेगी। साथ ही उन्होंने कहा कि जिसने भी मेरे साथ बुरा किया मैं पूरी जिंदगी उन्हें कभी माफ नहीं करता और कभी उन्हें गले भी नहीं लगाता, भले वो मेरे अपने परिवार का ही कोई सदस्य क्यों ना हो। वहीं आप देखिए कि kapil dev और महेंद्र सिंह Dhoni की जिंदगी कितनी बर्बाद हो चुकी है, क्योंकि इन्होंने उन्हें माफ नहीं किया था। दोनों सड़क पर आ चुके हैं, भीख मांगने के नौबत आ चुके हैं और पता नहीं कितनी बुरे हाल में जी रहे हैं। Yuvraj Singh की बात करें तो नो डाउट वो बहुत अच्छे खिलाड़ी थे। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से लेके वनडे के वर्ल्ड कप में उनका बहुत अहम योगदान था। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वो काफ़ी अच्छा खेला करते थे, काफ़ी अच्छी अच्छी परफॉर्मेंस भी दी है। लेकिन वहीं ipl की बात करें तो घरेलू ipl में वो अक्सर वो स्ट्रगल करते हुए नजर आए। वही नहीं, उनके अलावा अदर प्लेयर्स के भी लाइफ में उतार चढ़ाव आती रहती है और उसी बेसिस पे टीम में सिलेक्शन भी होता है। लेकिन उनका कहना मानो तो उनके हिसाब से Yuvraj Singh का फॉर्म कभी खराब हुआ ही नहीं, वो हमेशा अच्छे फॉर्म में खेलते थे, लेकिन फिर भी इसके बावजूद Dhoni उन्हें टीम से बाहर निकाल दिया करते थे। आगे वो कहते हैं कि तुम जिसे गिराना चाहते थे तुम नहीं जानते कि वो क्या चीज़ है, आज पूरी दुनिया मेरे पैरों के नीचे है। भाई साहब, मतलब मुंह मियाँ मिट्ठू बनने का बेस्ट एग्जांपल अगर कोई हो तो भाई ये खुद ही है। लेकिन इसके बाद उन्होंने जितनी गंदी बात कही उसके बारे में मतलब मैं क्या ही बताऊं। उन्होंने इतनी गंदी बात कही, मतलब मैं साफ साफ बताता हूँ उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि जिसने भी मेरे साथ बुरा किया था, आज उनमें से किसी को कैंसर है, किसी का घर टूट गया, तो किसी के घर बेटा नहीं है। साफ है कि निशाना kapil dev और महेंद्र सिंह Dhoni के ऊपर की गई है, क्योंकि Dhoni के घर में भी सिर्फ एक बेटी है और yograj Singh इसे एक शराब के रूप में देखते हैं। खुद सोच कर देखो इनकी मानसिकता क्या कहती है कि अगर किसी घर में बेटा ना हो बेटी हो तो वो बहुत ही बुरी चीज़ है। लिटरली इन्हें क्या कहूँ, Yuvraj Singh के फादर ना होते तो अब तक कितनी गालियाँ इन्हें पड़ रही होती। kapil dev को लेकर जो उन्होंने एक बात कही थी कि सभी लोग इस पर थूक रहे हैं, कहाँ थूक रहा है, कौन थूक रहा है? भाई मुझे तो नहीं देख रहा कि कोई उन पर थूक रहा है, बल्कि आईसीसी और बीसीसीआई के मेन मेन इवेंट्स में आज भी उन दोनों कप्तानों को रिस्पेक्ट दिया जाता है, kapil dev हो या महेंद्र सिंह Dhoni हो, यहाँ तक कि आपके बेटे Yuvraj Singh को भी रिस्पेक्ट दिया जाता है। अगर किसी को लोग ना जानते हो, ना रिस्पेक्ट देते हो, तो वो आप खुद ख्याली पुलाव पकाना है कि दुनिया मेरे जूती के नीचे है, मैंने इन्हें माफ़ नहीं किया तो इनकी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी है, kapil dev के ऊपर सब थूक रहे हैं वगैरह वगैरह, इन्हीं चीज़ों में डूबे रहते हैं। 2024 के ipl में जब सीएसके महेंद्र सिंह Dhoni की टीम जब हार गई थी, तब वहां भी उन्होंने पर निशाना साधते हुए कहा था कि जो बुरा करता है उसके साथ बुरा ही होता है। तो भाई उनके इस लॉजिक के हिसाब से जितनी भी टीम हारी सभी ने बुरा काम किया था, सिर्फ एक टीम थी जिन्होंने जीता, उन्हीं ने अच्छा काम किया था, बाकी सब तो गंदे आदमी। अगेन मैं Yuvraj Singh की बुराई नहीं कर रहा, लेकिन Yuvraj Singh रिटायर्ड प्लेयर है, वहीं Ms dhoni अपने फिटनेस के बदौलत अब भी ipl मैचेस खेल रहे हैं, बाकायदा छक्के पे छक्के भी मारते हैं। इससे ज़्यादा इन्हें क्या ही कहा जाए। खैर आप अपनी राय कमेंट में जरूर दें। मिलते हैं इसी तरह के अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।